Hi guys, welcome to Current Affairs Funda. इस वीडियो में हम Booker Prize and International Booker Prize के बारे में जानेंगे। साथ ही ये भी देखेंगे कि इन प्राइजेस के पास्ट विनर्स और प्रेजेंट में विनर कौन है। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की मेरे यानी अभिषेक शर्मा के साथ। फ्रेंड्स, 2019 तक बुकर प्राइजेस को मैन ग्रुप स्पॉन्सर किया करता था, लेकिन अब क्रैंक स्टार्ट चैरिटेबल संस्था ये इन प्राइजेस को स्पॉन्सर करती है, इसलिए अब इन्हें सिंपली Booker Prize कहा जाता है। तो पहली कैटेगरी है हमारी Booker Prize फॉर फिक्शन, यानी सिंपली आप कह सकते हैं Booker Prize. तो यह पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। पहली बार 1969 यानी उन्नीस सौ उनहत्तर में यह पुरस्कार दिया गया था। पहले इसे बुकर मैककोनेल पुरस्कार के नाम से जाना जाता था। प्रत्येक वर्ष ये पुरस्कार उस नॉवल को दिया जाता है जो उसी साल इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा गया हो और यूनाइटेड किंगडम अथवा आयरलैंड में प्रकाशित हुआ हो। विजेता को 50,000 पाउंड यानी करीब 50 लाख रुपए की धनराशि दी जाती है और जो बाकी के शॉर्ट लिस्टेड ऑथर्स हैं उनको 25,000 पाउंड की धनराशि इसमें दी जाती है। पी एच न्यूबाई द्वारा लिखी गई पुस्तक समथिंग टू आंसर पहली पुस्तक है जिसे 1969 में पहला Booker Prize मिला था। अब फ्रेंड जानते हैं कि Booker Prize 2020 के विनर कौन है। तो न्यूयॉर्क में बसे स्कॉटलैंड के लेखक डगलस स्टुअर्ट, इनको इनकी रचना शग्गी बैन के लिए 2020 का Booker Prize मिला है। फ्रेंड्स, शग्गी बैन छोटे लड़के की कहानी है जो कि 1980 के दशक में ग्लासगो स्कॉटलैंड के सरकारी मकानों में कहीं रह रहा था। शग्गी और उसके भाई बहनों को उसके पिता छोड़कर चले गए थे, जिसके बाद उनकी शराबी मां ने उन्हें पाला। तो याद रखना ये स्कॉटलैंड के हैं। तो इस तरह से भी क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम में कि कहाँ के हैं। और ये है friends other short listed authors जो कि बाकी के शॉर्ट लिस्ट हुए थे। तो दुबई में बसी भारतीय मूल की अवनी दोषी को इनके उपन्यास बर्न्ट शुगर, जिसे कि भारत में गर्ल इन वाइट कॉटन इस नाम से पब्लिश किया गया था, तो ये भी इसमें शामिल रही और बाकी के राइटर भी आप देख सकते हैं यहाँ से। साथ ही फ्रेंड्स अब देखते हैं कि Indian authors who have won Booker Prize in the past. तो फ्रेंड्स भारतीय लेखक जो कि पहले Booker Prize जीत चुके हैं तो उनके नाम देख लेते हैं। तो अरविंद अडिगा अपने उपन्यास the white tiger के लिए इन्होंने Booker Prize जीता है। किरण देसाई अपने उपन्यास the inheritance of loss, इसके लिए इन्होंने Booker Prize जीता हुआ है। Arundhati Roy the God of small things, इसके लिए इन्होंने Booker Prize जीता हुआ है इन 1997। अगर हम इंडियन ओरिजिन यानी भारतीय मूल के राइटर को भी इंक्लूड करें तो सलमान रश्दी को भी इस लिस्ट में शामिल किया जा सकता है। साथ ही फ्रेंड देखते हैं 2019 के Booker Prize विनर्स कौन रहे। तो मार्गरेट अटवुड, इनको इनकी रचना the testaments के लिए Booker Prize मिला है 2019 का, और ये सबसे अधिक उम्र की महिला हैं जिन्हें ये पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इनकी एज जब इन्होंने ये सम्मान प्राप्त किया तो 80 साल की थी। साथ ही फ्रेंड्स ये पुरस्कार इन्होंने शेयर किया है बर्नार्डाइन एवरिस्टो के साथ, जिनका की उपन्यास गर्ल वुमन अदर।
ये सेलेक्ट किया गया है Booker Prize विनर के लिए। और फ्रेंड्स, जो एवरिस्टो है ये पहली अश्वेत महिला बनी जिन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जहाँ भी आपको फर्स्ट किसी उसमें दिखे तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है एग्जाम के लिए। अब जानते हैं friends the International Booker Prize. पहले जो अब तक हमने पढ़ा वो था Booker Prize फॉर फिक्शन और ये है the International Booker Prize. तो फ्रेंड्स, International Booker Prize ये भी हर साल साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। यह पुरस्कार हर साल किसी भी भाषा के काल्पनिक कथा उपन्यास को दिया जाता है जिसका अनुवाद अंग्रेजी में हुआ हो और प्रकाशन यूनाइटेड किंगडम अथवा आयरलैंड में हुआ हो। प्राइज मनी 50,000 पाउंड को ट्रांसलेटर और ऑथर दोनों के बीच इक्वली शेयर किया जाता है। और फ्रेंड, जो बाकी के शॉर्ट लिस्टेड ऑथर और ट्रांसलेटर होते हैं उनमें उन्हें प्रत्येक को 1000 पाउंड की राशि उनमें शेयर की जाती है। और फ्रेंड्स, ये पुरस्कार 2005 में पहली बार अल्बानिया के लेखक इस्माइल कादरी को दिया गया था। बात करते हैं friends International Booker Prize 2020 winner की। तो किसने International Booker Prize 2020 को जीता है? तो नीदरलैंड की राइटर मारिके लुकास रिजनेवेल्ड, इन्होंने यह पुरस्कार जीता है और यह पुरस्कार जीतने वाली सबसे कम उम्र की लेखिकाएं बन गई हैं। और फ्रेंड्स, जो इनका उपन्यास है the discomfort of evening, इसके लिए इन्हें पुरस्कार मिला है। तो ये डच लैंग्वेज में लिखा गया था और डच से इंग्लिश में इसको ट्रांसलेट किया है मिशेल हचिसन ने। तो दोनों ही नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आप याद रखना। और किस लैंग्वेज में था ये? डच लैंग्वेज में था। डच से इंग्लिश में इसको ट्रांसलेट किया है मिशेल हचिसन ने। तो I hope friends आपको Booker Prize और International Booker Prize इन दोनों में अंदर समझ आया होगा। साथ ही आपको इनके विनर कौन है ये भी मालूम चले होंगे, भारतीय किन भारतीयों ने ये ये प्राइज जीता है ये भी आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा। और फ्रेंड्स, ये है आपके लिए इस वीडियो से related question, what is the capital city of Scotland? तो फ्रेंड्स, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इन चारों सिटीज में से कौन स्कॉटलैंड की कैपिटल सिटी है। और साथ में आप सभी फ्रेंड्स Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कर लें। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके।